इसका नपुराण यहां तक करती है कि इस कथा के चरीत्र को जो श्रवन कर लेता है उसको 26 एका दशी करने भी नहीं पड़ती इस एका दशी की केवल यह कथा सुनकर ही वो तर जाता बहुत द्यान से सुनना इसको कता तो बड़े भाव से सोन लुए बड़े परेमस शुए इसलिए सारी एका दशीयों में निर्जला एकादशी की महत्वता सास्त्र परमान करता है एका दश्यक्त दशक्त जो करा जाता है उसका जा सी अरो Help और प्रदोश का जो भाल गतानों दोनों का करम लगव लग लगव देखिज़े सई ही तो निरल जिला पाहूंची और और निर्जला ने निर्जला भूम्ती भूम्ती भगवान के सम्मूख में पोचने बार बार पोचने निर्जला हुआ क्या तुम्हें निर्जला एक आदशी हुआ क्या तुम्हें क्या कारण है तुम्हें यहां आने का बेकुंट पहुचने का बहुत ध्यंदेन हमाराजी शास्त तता है सोमबार मंगलवार गुरुबार सुकरवार सनीवार ये देवता वो देवता सब के बुरत कर लो सारे बुरत कर लो पर ये बुरत आपको परमात्मा के धाम तक लेकर नहीं जा सकते क्योंकि इनका जो पुन्य है वो मृ آپ फोड़ा सा भी करते हैं तो फुन्य समात कर objet पर हिंदू धर्म के तीन व्रते हसे वखा दिये जिन व्रतों करें ही छिंदू अधर्मक तीन व्रते वगा है जिनका पुन्य समात नहीं чтобы जो जिनका पुन्य प्रवल्पा में बढ़का गया तेले नंबर पर एका दशी दूसरे नंबर पर प्रदोश और तीसरे नंबर पर शिवरात्र एका दशी भी 26 है तो प्रदोश भी जम क्यों बोलते जाओ 26 है शिवरात्री केवल बारा केवल वाले और अगर अधिक मास की पढ़ जावे तो एक पर अधिक की आएस को तो यहां सास्तर कह रहा है कि तीन व्रत आमारे यहां जिनका पुन्य समात्य नहीं हुआ जिनका पुन्य प्रवल हुआ बड़ा इसलिए आज में माता है एका दशी का अगर के जीव आत्मा को रते हैं को मर भी गया हुअ करीम पार। निर्जला शिंचा कियों कि तारणा निरुच्छा निर्जला यह इंडो लंबी है कौनसी का दशी कामा फिर मोक्षदा उससे नीची मरत और निर्जला जो है बिल्कूल छोट्या सरूप है निर्जला का मतलब देखा जाए तो केवल दो चोटी करी होई है मस्तक पर बोर लगा हुआ है निर्जला के माथे पर बिंदी लगी हुई है निर्जला के सु निर्जला हठ भूल भी तुल्सी के धारण ऐसे बड़ा समतर शरूप है माथा बिंदी तो बाति आ ठाच तरठीजी एह हुआ है माथा लछष मने के ऐस में बगयन ने और निर्जला से जाकर कahnें देना तक आने का कारण की अर्षि क्यों आई हो किसा या था क्या है किस ली कि मैं चाहते हूं कि मैं जीव के प्राण छूतने के बाद उसके प्राणों को जिस समय में लेकर जीव अत्मा के प्राणों को परमात्मा तक भेजूं बेकूंत तक भेजूं गवलोगधाम तक भेजूं उस बीच में मुझे ले जाते समय कई नरक भी बीच में पढ़ेंगे मुझे रोका ना जाए मैं सीध है भगवान के धाम पहुच जाए इसी किर्पा हुआ इसी जाया जितनी नमाता है एक अदर्शी का भृत करती है बहुत ध्यान से सुनना आज की कता साथ जिन्दगी में मिली ना मिली पर ये कता कर इसकत बहुत ध्यान से सुनना इसका नपुरान यहां तक कहती है कि इस कता के चरीतर को जो श्रवन कर लेता है उसको 26 एक अदर्शी करना भी नहीं पड़ती इस एक अदर्शी की केवल ये कता सुनकर ही वो तर जाता सबसे पहला नियम है कि आप जिस दिन ब्रत करो उसके एक दिन पहले भक्ती का संचार इस हिरदय में कर लीजिए जिस दिन आप ब्रत करो जैसे एका दशी का ब्रत कर रहे हो तो दस्मी के दिन शाम का समय जब आगे रात्री जब होने लगे शाम का समय आगे और रात्री का आप जब भोजन गरण करो तो उस भोजन में कोई एसा पदार्त गरण मत करिए जिस पदार्त के करण आपकी एका द स्रिष्ट बोजन ग्रेन करिए दसने और एका दशी का दूसरा नियम बहुत भ्यान से सुनियेगा जिस दिन आपकी एका दशी का ब्रत हो उस दिन प्रयास करिएगा कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्ष की कोई पत्ती तूटे ना कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्ष की पौधे की किसी भी ब्रक्ष की पत्ती अपने हाथ से ना तूटे बहुत ध्यान दिजेगा मरत एका दशी का ये दूसरा नियम है कि अपने हाथ से किसी पौधे की किसी ब्रक्ष की किसी डाली की कोई पत्ती ना तूटे इसका प्रयास कर कितना सुनदर ब्याख्यान कहा है कितना सुन्दर बढगनी है वारत कि मात्र एका दसी का बरत कर लेने पर हमं मात्रे का दसी का बरत कर ले ने जो पूर्म में किया गया हमारा पापकर्म है हमने किसी जीव की हत्या करी है हमने किसी को कश्ट प्रदान कर आए हमने किसी को अपशब्द कहा है हमने किसी को आड़ा तेड़ा कहा है हमने किसी को गालियां दे दी है मात्र एकादशी का व्रत ही कर लेने पर यह सारे जो दोश ह है वो समाक्त हो जागा है कि सारे दोस्ट हमारे समाक्ति पर आजा अब एक विच्छार करिएगा थोड़ा सा अपने मन में अपनी द्रक्ति में बात उतारिएगा एक अपने मन में बात को उतार कर रखियेगा कि आप अपने पाप को अपने पाप कर्म को जिस दिन करने वाले हो समाप्त करने वाले हो अपने पाप को आप जिस दिन समाप्ती पर लेकर जा रहे हो तो उसके एक दिन पहले आपको प्रसंता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कि कल मेरा पाप कटने वाला है कल मेरा पाप समाप्त हानों हो जो मेने पाप करम आए वो समाप्न होगा जो ने पाप करम करा है वो कर समाप्त समाप्त हो जाएगा तो एक दिन पहले आपके चेहरे पर पर horrifying ना हर बहुत हुआ है कर चेरे पर वह प्रसुंथ आपके आ ना चाहिए कि कल मेरा एक्या-दशी का बते है आज कल ढी गिरें एका दसी का व्रत रहेगा तो में ना जाने कि तडैना अ kitten tap audienceAmerica कितना कि तडैना किoga तड़द इस्पालियों इसमें मुझे प्रसुन भड़ इसमें तो क्या कहा गया कि प्रयास करिएगा कि एका दशी के दिन कोई ब्रक्च की कोई डाली की कोई कोपल की कोई पत्ती ना तोड़ी जाए क्यों तो अगर उस पत्ती को हम तोड़ देते हैं ब्रक्च की पत्ती को या क्यारे में लगी हुई कोई डाली की पत्ती को हम तोड़ देत ओम स्री सिवाय नमस्तु ब्यम ओम स्री सिवाय नमस्तु ब्यम तो फ्रेंड आप भी गुरुजी के बताय उपाय जरूर करें और अपना जीवन धन्य बनाए